हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक कर रहे हैं Ishwar ke Divya sandesh आपके relationship के लिए, आपके करियर के लिए, आपके हेल्थ के लिए एंड और भी अगर आपके माइंड में कोई कंसेप्ट है उसके लिए क्या है। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी, लेकिन साथ ही में जनरल है, कलेक्टिव है, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लिए इक्वली अवेलेबल है। जिस भी सुप्रीम पावर डिवाइन universe में आप बिलीव करते हैं उनके थ्रू इन messages को रिसीव कर सकते हैं। सो, क्योंकि टाइमलेस है तो जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी, लेकिन साथ ही में जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है, तो ज़रूरी नहीं है सभी से करे। अगर आपसे करे तो आप लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। सबसे पहले हम चेक करेंगे आपके करियर के लिए डिवाइन की क्या guidance है। करियर के लिए आपके डिवाइन की, डिवाइन की guidance है आपके लिए कि आपको अपनी क्रिएटिविटी को और एनहांस करना है। वैसे आपकी क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है, आपके स्किल्स, आपकी नॉलेज बहुत अच्छी है, लेकिन इसको और ज़्यादा बढ़ाना है। जल्दबाजी में कोई डिसीज़न नहीं लेना, शांत अवस्था में बैठ के हर कोई डिसीज़न लेना है। और करियर में अगर आप प्रॉब्लम फेस कर भी रहे हैं तो नेक्स्ट फोर वीक्स या फोर मंथ्स में प्रॉब्लम्स दूर होने वाली हैं, क्योंकि डिवाइन की आपके ऊपर भरपूर ब्लेसिंग्स आ रही हैं। आपको अच्छी जॉब, अच्छा बिजनेस या आपको अच्छा प्रॉफिट मिलना शुरू हो जाएगा। So may God bless you. ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आप अपने स्किल्स अच्छे कीजिए और अपने एफर्ट्स लगाते रहिए। relationship के लिए आपके लिए क्या guidance है? फाइटिंग। relationship के लिए guidance है कि बिना बात के आर्ग्यूमेंट्स में ना पड़ें, ठीक है। होता है छोटी सी छोटी बातों पे अक्सर आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं और बात का बतंगड़ बन जाता है। तो डिवाइन कह रही है कि बिना बात पे, छोटी छोटी बातों पे या फिर बिना बात की बातों पे ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स ना करें, अननेसेसरीली के आर्ग्यूमेंट्स और फाइट से बचें एंड relationship को प्यार से आगे बढ़ाने की कोशिश करें। और अगर नो कॉन्टैक्ट में भी हैं आप लोग किसी के साथ, तो भी आपके अंदर जो स्ट्रगल चल रहा है सबसे पहले आपको उसी को ख़त्म करना है। आपके अंदर जो फाइट चल रही है उसी को ख़त्म करना है। गिव अप नहीं करना, मेडिटेशन करके खुद को शांत करने की कोशिश करें। हेल्थ के लिए क्या guidance है? हेल्थ के लिए किसी अच्छे काउंसलर की सलाह लें और उसको फॉलो करके अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करने की कोशिश करें। कोई और टॉपिक आपका माइंड में चल रहा है उसके लिए आपके लिए क्या guidance है? आपके लाइफ में टफ फेज चल रहा है, डिवाइन कहना चाह रही है, लेकिन ये टफ फेज पीक लेवल पर है और बहुत जल्दी ये फेज एंड होने वाला है। आफ्टर डैट एवरीथिंग ठीक हो जाएगी। एंड अगेन क्रिएटिविटी का कार्ड है, तो अपनी क्रिएटिविटी पर ध्यान दो, अपनी लुक पर ध्यान दो, अपनी हेल्थ पर ध्यान दो, अपनी वेल्थ पर ध्यान दो, अपनी नॉलेज पर ध्यान दो, अपने स्किल्स को बढ़ाओ और लाइफ में बहुत कुछ हासिल कर जाओ। सो, क्यों? क्योंकि Ishwar की ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं तो आप सब कुछ हासिल कर जाओगे। बस आपको खुद की इंपॉर्टेंस समझनी है कि आपकी क्या इंपॉर्टेंस है। अगर हो सके तो ये अफर्मेशन बार बार दोहराओ, I am the best and I deserve the best, ठीक है। तो डेफिनेटली काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा और लाइफ में काफ़ी तरक्की कर जाओगे। May God bless you friends. I hope ये रीडिंग रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.
For more clarity you can book your personal paid readings too, जिसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है।